दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में भी इंटरनेट बहुत स्लो चलता है, क्योंकि आज के समय में 90% लोग अपने फ़ोन के इंटरनेट से परेशान हैं कि भाई जो मेरे फ़ोन में इंटरनेट चलता है ना बहुत स्लो चलता है, क्योंकि आज के समय में हर कोई चाहता है अपने फ़ोन के इंटरनेट को फास्ट करना, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। क्योंकि अगर आपके पास एक 4G phone है, 4G SIM है, तो जो उसका इंटरनेट स्पीड देता है वो नॉर्मल देता है, जो कि हर किसी का वैसा ही देता है। लेकिन जो मैं आपको सेटिंग्स बताने वाला हूँ उस सेटिंग्स को सिर्फ आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लीजिए, उसके बाद आप अपने 4G phone में 4G SIM से बिल्कुल 5G जैसा इंटरनेट यूज कर सकते हैं। क्योंकि अभी तक बहुत लोग 4G phone ही यूज करते हैं। अगर 4G phone है और 5G इसमें सिम आप यूज करते हैं तो वो सपोर्ट नहीं करता है। लेकिन जो मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा उस सेटिंग्स को सिर्फ आप अपने फोन में अप्लाई कर लीजिए, उसके बाद आपका कोई भी फोन हो, किसी भी कंपनी का सिम हो, आप सभी फोन के अंदर 5G internet को यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको अपने फोन के अंदर कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा, उसे कैसे यूज करना है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं कि किस तरीके से आप अपने 4G phone में 4G SIM से 5G जैसा इंटरनेट को यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग्स को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है SIM card and mobile network. यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। इसके अंदर आने के बाद ऊपर में आपको आपके फोन का सिम कार्ड शो करेगा, जो आपके फोन में सिम कार्ड अवेलेबल है। मेरे फोन में दो सिम है, एक है जियो का, एक है एयरटेल का। तो मैं अपने फोन में सिर्फ जियो से इंटरनेट यूज करता हूं। तो डायरेक्टली आपको करना क्या है, जिस सिम से आप अपने फोन में इंटरनेट यूज करते हैं आपको उसके अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेस पॉइंट नेम। यहाँ पर आप देख सकते हैं, या फिर आपके फोन में एपीएन से भी हो सकता है। तो आप अपने फोन में देख लीजिए कि आपके फोन में किस नाम से है, ठीक है। तो डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपके फोन में पहले से एक एपीएन क्रिएट होता है, लेकिन आपको इसे डिलीट नहीं करना है, इसके अंदर ही आपको कुछ नया सेटिंग्स करना होगा खुद से। उसके बाद आपके फोन का जो इंटरनेट है फास्ट हो जाएगा। और उसके बाद भी आपको कुछ सेटिंग्स करना होगा जो कि इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को जरा से भी स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, जो भी आपके फोन में एपीएन क्रिएट है उसके अंदर आपको आ जाना है, ठीक है। उसके अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको खुद से कुछ नया चेंजिंग करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है, ऊपर में आपको नेम का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो आपको नेम पर टैप करना है और यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इंटरनेट हटाकर और यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक है। यहाँ पर जियो 5G, ठीक है। यहाँ पर आपको जियो 5G लिखना है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है वैसे ही आपको भी लिखना है, ठीक है। डायरेक्टली आपको यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद सेकेंड नंबर पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एपीएन के नाम से, तो डायरेक्टली आपको यहाँ पर करना क्या है, एपीएन पर टैप करना है और यहाँ पर आपके फोन में जो भी सिम है, जैसे एयरटेल का है, वीआई का है, वोडाफोन का है, जो भी है, तो आगे में आपको उसका नाम लिखना है, उसके बाद नेट लिखना है, उसके बाद आपको यहाँ पर 5G लिखना है। इस तरीके से यहाँ पर आप देख लीजिए, इसी तरीके से आपको भी लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको प्रॉक्सी में कुछ नहीं करना है, पोर्ट में कुछ नहीं करना है। स्क्रॉल डाउन कीजिएगा थोड़ा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑथेंटिकेशन टाइप का, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद ये क्या होता है कि आपका नन पर सेट होता है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, पैप और चैप, इस पर आपको टैप करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सेटिंग्स है अब यहाँ पर आपको वो करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैरियर के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको बैरियर पर टैप करना है और ये क्या होता है कि आपके फोन में अनस्पेसिफाइड पर सेट होता है, तो यहाँ पर इसे कुछ नहीं करना है। यहाँ पर सेकेंड नंबर पर आपको एलटीई का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको टैप करना है और थर्ड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा HSPAP, इस पर आपको टैप करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद जितने भी इसमें सेटिंग्स करना था वो सारा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद नीचे आपको मोर का ऑप्शन मिलेगा एक, डायरेक्टली आपको मोर पर टैप करना है और यहाँ से आपको इसे सेव करना है, ठीक है। सेव करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोन में पहले था जियो फाइव फोर जी, अब हो चुका है जियो 5G और जियो नेट 5G से कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या सेटिंग्स करना है वो थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये तो सेटिंग्स पहला था, लेकिन जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करना है अब यहाँ पर आपको खुद से करना होगा, वो कैसे करना है तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, बैक चले आना है, ठीक है। आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है Developer Option. ये हमारे फोन के अंदर Hidden Settings होता है। ये आपको देखने को मिलेगा कैसे, तो आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर जाना है, अबाउट फोन के अंदर जाना है और बिल्ड नंबर पर 7 बार टैप करना है। उसके बाद आपके फोन में ये नया सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा जो कि हिडन होता है। डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इसमें कुछ ऐसे भी सेटिंग्स होते हैं जो कि आपके फोन के कई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर देता है। जैसे मैं आपके फोन का जो इंटरनेट है वो बिल्कुल फास्ट काम करने लगेगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स करना क्या है, ठीक है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा ऑन चाहिएगा तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं और नीचे आप पढ़ भी सकते हैं, लिखा हुआ है reduce battery drain and improve network performance, यानी कि आपके फोन का जो बैटरी है वो रिड्यूस तो कर ही देगा और आपके जो फोन का नेटवर्क परफॉर्मेंस है ना वो काफी ज्यादा इंप्रूव कर देगा। यहाँ पर आप साफ साफ पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है। डायरेक्टली आपको करना क्या है, इसे यहाँ से आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद नीचे आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है always keep mobile data on. यहाँ पर आप देख सकते हैं और नीचे आप पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है always keep mobile data active when wifi active for fast network switching, यानी कि आपके फोन का जो इंटरनेट है ना डेटा वो हमेशा एक्टिव रहेगा।
आप किसी भी कोने में चल जाएं, आपकी फोन का जो इंटरनेट है हमेशा एक्टिव रहेगा और आपकी जो फोन का इंटरनेट है वो बिल्कुल फास्ट काम करेगा। यहाँ पर आप साफ साफ पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है फास्ट नेटवर्क स्विचिंग। आपके फोन में फास्ट नेटवर्क स्विच हो जाएगा और आप अपने 4G phone में 5G जैसा इंटरनेट को यूज कर सकते हैं। तो डायरेक्टली आपको करना क्या है, इस सेटिंग्स को आपको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, थोड़ा और नीचे जाइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा और नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है शो बैकग्राउंड ANRS। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे फोन में इंटरनेट कैसे स्लो चलता है। आपको पता है अगर आपके फोन में 50-60 एप्लीकेशन है और सारा एप्लीकेशन बैकग्राउंड में अगर रन करेगा तो जाहिर सी बात है कि आपके फोन का जो इंटरनेट है वो स्लो काम करेगा ही, क्योंकि हमारे फोन में जितने भी एप्लीकेशन है वो इंटरनेट से चलते हैं। जैसे कि हो गया व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, कई सारे एप्लीकेशन है जो हमारे फोन में इंटरनेट से चलते हैं और वो सारा बैकग्राउंड में आपका रन करते रहता है और आपके जो फोन का इंटरनेट है बहुत स्लो काम करता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, शो बैकग्राउंड ANRS को यहाँ से आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपके फोन में जो बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन करते हैं वो रन नहीं होगा। जो आप अपने फोन में एप्लीकेशन यूज करेंगे सारा फोकस आपका उसी एप्लीकेशन के अंदर जाएगा और आपके जो फोन का इंटरनेट है काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा जी, बिल्कुल 5G जैसा। आप अपने फोन में यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं या फिर गेम खेल रहे हैं, आपके जो फोन का इंटरनेट है बिल्कुल 5G जैसा चलेगा और जरा से भी पिंग नहीं आएगा और ना ही कभी बफरिंग होगा आपके यूट्यूब में कोई भी वीडियो। तो ये चार सेटिंग से आप अपने 4G phone में 5G internet को यूज कर सकते हैं, वो भी बिना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का। तो I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल साबित हो। तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।